आज की इस वीडियो में बात करेंगे यूनिट नंबर सेकेंड से जुड़े most important question and answer के बारे में। आज की यह वीडियो जो भी हमारे BA BSc BCom के फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको एक अनिवार्य प्रश्न पत्र की परीक्षा देनी ही देनी होती है, जिसका नाम है, ठीक है, food nutrition and hygiene. ठीक है, ये परीक्षा आप सभी को देनी ही देनी होती है, अदरवाइज आप फेल माने जाएंगे। तो ये अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है। तो इसकी जो परीक्षा होती है वो एमसीक्यू होती है, यानी कि एक क्वेश्चन चार ऑप्शन। देखिए ये पूरा का पूरा जो सिलेबस है, जहां से आपकी परीक्षा में प्रश्न आएंगे, वो चार यूनिट में डिवाइड है। चार यूनिट से ही जुड़कर सारे क्वेश्चन बनते हैं, वहीं से आते हैं। ठीक है, तो पहले जो यूनिट है उसको मैंने कवर कर रखा है, यानी कि अभी हमारे दो दिन पहले वीडियो आई थी, उसमें मैंने फर्स्ट यूनिट से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए थे। और आज की इस वीडियो हम आपको सेकेंड यूनिट से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं। फिर अगले दिन हमारी थर्ड वाली, फोर्थ वाली, यानी कि चारों यूनिट कवर करा देंगे तो आपके एग्जाम की तैयारी भी हो जाएगी और आपके एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सेकेंड यूनिट का फर्स्ट को मतलब कि सेकेंड यूनिट का आज का इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है पहला कि प्रोटीन की गुणवत्ता निर्भर करती है, यानी कि जो प्रोटीन आपको मिलती है, ठीक है, बहुत सारे विभिन्न पदार्थों से, तो उसकी गुणवत्ता किस पे निर्भर करती है। तो इस पे बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, जो सही रहता है उसको आप लोगों को टिक करना होगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो सही उत्तर जिन छात्रों को मालूम रहेगा बेशक कमेंट में जरूर बताएंगे। ठीक है, इसी तरह आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे, उसमें बहुत सारे आपको ऑप्शन भी देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको ध्यान से पहले क्वेश्चन पढ़ लेना फिर उसका उत्तर देना है। ठीक है, जैसे लिखा है कि उसके मूल्य पर, उसके स्वाद पर, या फिर उसका निर्माण करने वाले अमीनो अम्ल पर, या फिर उसकी संरचना पर, तो आपको ध्यान देना। क्वेश्चन पहले पढ़िए फिर से। प्रोटीन की गुणवत्ता निर्भर करती है, यानी प्रोटीन जो होता है उसमें जो मतलब गुण पाए जाते हैं, अच्छी चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है, वो किस चीज़ पर निर्भर करती है। तो सिंपल सा इसका उत्तर हो जाएगा, उसका निर्माण जो होता है जिस भी प्रोटीन का, ठीक है, उसमें जो गुणवत्ता मिलती है, तो उसका निर्माण करने वाले जो अमीलो जो अमीनो अम्ल होते हैं उस पर निर्भर करता है कि उसमें गुणवत्ता कितनी है। ठीक है, यानी कि उसमें क्वालिटी कितनी है, ठीक है, गुण कितने हैं, तो इसलिए सही उत्तर इसका सी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न है कि मात्रा के अनुसार शरीर में प्रोटीन का स्थान क्या है। ठीक है, इसका उत्तर बताइए। और जो छात्र पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता दूं, food nutrition में यही मत, सारे क्वेश्चन होते हैं। जैसे फूड का मतलब क्या होना है, खाना होता है, आहार होता है, ठीक है, और ये जो आपके प्रोटीन है, जो आपके मतलब कुल मिला के खाद्य वाली जितने भी चीज़ें हैं उन्हीं से संबंधित क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, आहार, खाना, ठीक है, आहार, पोषण, स्वच्छता, किस प्रकार आप स्वच्छ रह सकते हैं, आपको कैसे पोषण मिल सकता है आपके शरीर के लिए, आपके शरीर में प्रोटीन किस प्रकार मिल सकता है और विटामिन किस प्रकार मिल सकता है, ये सब चीज़ें आपके मतलब पूरे कुल मिला के आपके बॉडी से संबंधित और खाने से संबंधित प्रश्न आएंगे। ठीक है, जो कि सिंपल है, I hope आप समझ गए होंगे। ओके, ये प्रश्न यही कह रहा है कि भैया मात्रा के अनुसार शरीर में प्रोटीन का स्थान है, तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। यदि आपका शरीर है तो आपके शरीर में प्रोटीन का स्थान कितना है, मतलब कि ज़्यादा है या फिर न्यूनतम है या फिर अधिकतम है, जल के बाद दूसरा स्थान है, कितनी ज़रूरत है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, सिंपल सा उसका उत्तर लिखेंगे, जल के बाद दूसरा स्थान है आपके शरीर में प्रोटीन का, यानी कि जल सबसे ज़्यादा होता है, उसके बाद प्रोटीन आपके शरीर में सबसे ज़्यादा पाई जाती है और सबको आपको लेना भी चाहिए प्रोटीन, ठीक है, क्योंकि प्रोटीन से ही आप लोगों की जो बॉडी है और जो वर्किंग की वर्किंग करता है हाथ पैर आपका जो पूरी चीज़ें बॉडी, वो प्रोटीन नहीं रहेगी तो आपको न्यूट आपके शरीर में पोषक तत्व तो नहीं मिल पाएंगे, तो वो जो काम करने की प्रक्रिया आप कुछ भी काम कर नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए जल के बाद दूसरा स्थान प्रोटीन का होता है। यहाँ पर सही उत्तर सी हो जाएगा, याद रखेंगे। ओके, और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो छात्र ना मात्र की भी तैयारी की है food nutrition and hygiene की, यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र की, उन्होंने थोड़ा भी बहुत तैयारी की है या फिर ना ही की है और सिर्फ और सिर्फ ये वीडियो देख रहे हैं, तो मैं आपको वीडियो को लास्ट में एक बहुत ही बेहतरीन टिप्स एंड ट्रिक्स दोनों बताने वाला हूँ, जिसको आप लोग अप्लाई करके, जिसको आप लोग पूरा करके आप लोग बिना भी परीक्षा की तैयारी के भी आप एग्जाम में अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो वो ट्रिक क्या है वो हम वीडियो को लास्ट में बताएंगे, वीडियो को पूरा देखते रहिए पहले, लेकिन ठीक है, जान लीजिए कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कह रहा है कि जंतु जगत से प्राप्त होने वाले प्रोटीन के विषय में सत्य कथन क्या है। प्रश्न कह रहा है कि जंतु जगत से प्राप्त होने वाले प्रोटीन के विषय में क्या सत्य है। तो इसका मतलब ये हो, जंतु जगत का मतलब आप लोग समझ रहे हैं, जंतु जगत का मतलब हो जो जानवर होते हैं, ठीक है, उनसे सबसे ज़्यादा जो प्रोटीन मिलती है उसके बारे में कौन सा कथन सत्य है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, जंतु जगत से प्राप्त होने वाले प्रोटीन यानी कि जो जानवर होते हैं, जितने भी वैरायटी के ठीक जानवर होते हैं, उनमें मिलने वाली जो प्रोटीन है शारीरिक वृद्धि और विकास तथा पोषण में सहायक होती है। जंतु जगत से प्राप्त होने वाले प्रोटीन उत्तम प्रकार की होती है, ठीक है। जंतु जगत संबंधित समस्त भोज्य पदार्थ से प्रोटीन की प्राप्ति होती है, जैसे कि लोग, ठीक है, मांस मच्छी खाते हैं ना, मछली खाते हैं और मुर्गा खाते हैं, बहुत टाइप के खाते हैं नहीं, अंडे, तो उसमें क्या है ना, सबसे ज़्यादा आपको प्रोटीन की मात्रा मिलती है, उसमें जो होता है ना कि शरीर की वृद्धि और विकास के लिए सहायक होती है, ठीक है। तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्रोटीन शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के एक शब्द पोटियस से हुई है, जिसका अर्थ क्या है? ध्यान से सुनेंगे, जो आप लोग कहते हैं कि डॉक्टर बोलते हैं कि आपके अंदर प्रोटीन की कमी है, लीजिए प्रोटीन की टेबलेट खाइए और प्रोटीन वाली चीज़ें आप लोग खाइए, सब्जी खाइए प्रोटीन वाली, प्रोटीन वाली फल फूल खाइए, ठीक है, तो बोलते नहीं है। तो वही वाला प्रोटीन जो कि आपके शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। तो प्रोटीन जो शब्द है इसकी जो उत्पत्ति है, ध्यान रखेंगे, ग्रीक भाषा से हुई है। कौन सी भाषा से हुई? ग्रीक भाषा से हुई है, ठीक है। और ग्रीक भाषा में एक शब्द है जिसका नाम पोटियस, उसी से प्रोटीन शब्द की उत्पत्ति हुई है, ठीक है। और इस पोटियस से हुई है और जिसका मतलब क्या होता है वो आपको बताना, जिसका अर्थ क्या है। तो जानकारी के लिए बता दें, प्रोटीन शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा से हुई है, वो भी पोटियस शब्द से। तो इसका जो मतलब होता है याद रखेंगे, सही उत्तर इसका सिलेक्ट करिए आप सभी, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, सर्वोत्तम खाद्य पदार्थ।
सर्वोत्तम खाद्य पदार्थ मतलब खाने वाली चीज़ है, ठीक है, सबसे ज़्यादा। ओके, अगला प्रश्न है कि गुणों के आधार पर प्रोटीन का वर्गीकरण कितने भागों में किया गया है? गुणों के आधार पे, क्वालिटी के आधार पे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो जरूर बताइएगा, ठीक है। सही उत्तर इसका हो जाएगा उपर्युक्त में से कोई नहीं, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसमें से कोई नहीं है। अगला प्रश्न है कि किस वर्ग को प्रोटीन के तत्व जल अपघटन के पश्चात केवल अमीनो अम्ल में विभक्त होते हैं? ध्यान से सुनेंगे इसका उत्तर। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, साधारण प्रोटीन। ओके, अगला कि किस वर्ग को प्रोटीन, किस वर्ग की प्रोटीन को क्या कहते हैं? मतलब कि ध्यान से सुनेंगे प्रश्न, पहले पढ़ते हैं फिर से कि उस वर्ग की प्रोटीन को क्या कहते हैं जिसमें अमीनो अम्ल के अतिरिक्त अन्य पदार्थ भी पाए जाते हैं, ठीक है, तो उसको मतलब कि ए, कौन से प्रोटीन कहते हैं? ध्यान से सुनेंगे, किस वर्ग की प्रोटीन कहते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उसको कहेंगे, ठीक है, संयुग्मी प्रोटीन। अगला क्वेश्चन भैया कह रहा है कि गुला, ठीक है, एक मिनट एक मिनट, ठीक है, ग्लाइकोप्रोटीन उदाहरण है किस चीज़ का? तो ग्लाइको जो प्रोटीन है, जो एग्जाम्पल है वो है संयुक्त यानी कि संयुग्मी प्रोटीन का, संयुक्त यानी कि कंबाइन, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि प्रोटीन की कमी का दुष्प्रभाव क्या है? मान लीजिए आपके शरीर में प्रोटीन की कमी है तो उससे आपको क्या हानि होगी, ये क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है, यानी कि उससे क्या दुष्प्रभाव पड़ेगा। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब आप कहेंगे डी क्यों? अगर प्रोटीन की कमी है तो आपके शरीर में सूजन आना शुरू हो जाएगी, ठीक है, शरीर का भार अनुपात से कम हो जाएगा, यानी कि शरीर में जो वजन वो घट जाएगा, शरीर में रक्त की मात्रा कम हो जाएगी, यानी कि ब्लड की समस्या हो जाएगी, ठीक है। सही उत्तर इसका होगा उपयुक्त में से सभी, क्योंकि ये सारी समस्याएं होंगी, सारे दुष्परिणाम हैं, ठीक है, दुष्प्रभाव हैं। अगला प्रश्न है कि प्रोटीन का क्या कार्य है भैया? तो प्रोटीन के कार्य जो होते हैं शरीर का निर्माण करने के भी काम आती है। शरीर में मान लीजिए आपका कुछ टूट फूट गया या फिर मान लीजिए एक्सीडेंट हो गया या आप कहीं पर गिर गए तो होता चोट लग जाती है, तो ठीक है, तो वो चोट क्या हो जाती है, वो हमेशा चोट तो वैसे ही रहती नहीं, धीरे धीरे जैसे जैसे आप खाना खाएंगे, जैसे जैसे आप लोग प्रोटीन वाली चीज़ें लेंगे तो धीरे धीरे हफ्ते के अंदर, पंद्रह दिन के अंदर जिस हिसाब से आपको आपकी बॉडी टूटी होगी, जिस हिसाब से आपको समस्या होगी, उस हिसाब से वो धीरे धीरे वो एक दिन ऐसा आएगा कि वो पूरी पूरी कवर कर लेगा, यानी कि फिर से वैसे ही हो जाएगा, ठीक है। तो वही है कि प्रोटीन के कार्य होते हैं भैया, शरीर का निर्माण, टूटी फूटी चीज़ें जो हो जाती है सर सिस्ट मतलब कि बॉडी में उनका मरम्मत करना, सेल चिकित्सा में उपयोगी, ठीक है, इसलिए सही उत्तर उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी होगा। ओके, अगला कि प्राणी जगत में या फिर ठीक है, जगत में प्रोटीन प्राप्ति का सबसे ज़्यादा सर्वोत्तम साधन कौन है, यानी कि सबसे ज़्यादा प्राणी जगत में प्रोटीन किसमें मिलता है इन ऑप्शनों में से। देखिए चारों ऑप्शन आप लोगों के समस्त हैं और बहुत ही पॉपुलर हैं। फिलहाल क्या बताएं, क्वेश्चन आया तो बताना तो पड़ेगा पड़ेगा।
और सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इसीलिए लोग ज़्यादा अंडा खाते हैं क्योंकि अंडे में सबसे ज़्यादा या फिर भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाई जाती है। सही उत्तर डी नंबर अंडा होगा। अगला है कि वनस्पतिक जगत में सर्वाधिक प्रोटीन पाई जाती है किस चीज़ में, ठीक है। वनस्पति की बात हो रही, जंतु की बात नहीं हो रही यहाँ पर। वनस्पति जगत में सबसे अधिक किसमें प्रोटीन पाई जाती है, ये भी ध्यान रखेंगे। आप लोग को मालूम है तो कमेंट सेक्शन में जरूर अपनी राय दिया करिए, ठीक है। सही उत्तर इसका हो जाएगा सोयाबीन जो होती है, सोयाबीन आप लोग खाते हैं ना जो गोल गोल से होती है, उसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाई जाती है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भैया पुरुषों को प्रतिदिन प्रोटीन की आवश्यकता होती है, जैसे कि आप हैं, हम हैं, हमको प्रतिदिन कितनी प्रोटीन की ज़रूरत होती है, कितनी प्रोटीन हम लोगों को लेनी चाहिए, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, अगर नहीं ले रहे हैं तो आज से लेना प्रारंभ कर दीजिए, ठीक है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, कौन सा बताइए कमेंट सेक्शन में, अगर आपको मालूम है तो ज़रूर अपनी राय दिया करिएगा, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा पचपन ग्राम, ठीक है, यानी कि सी नंबर सही उत्तर होगा। प्रतिदिन आपको पचपन ग्राम की रिक्वायरमेंट होती है। इसी तरह के प्रश्न आएंगे परीक्षा में, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप सभी। अगला है कि जो महिलाएं होती है या फिर स्त्री होती है, इनको प्रोटीन की कितनी आवश्यकता होती है प्रतिदिन, ठीक है, स्त्रियों को प्रतिदिन कितनी आवश्यकता होती है, चलिए आप लोग को इसको मालूम है तो जरूर बताएंगे। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उनको पैंतालीस होती है, ठीक है। जो पुरुष होते हैं, स्त्रियां होती, सॉरी, जो स्त्रियां होती हैं यानी कि जो महिलाएं होती हैं, उनको 45 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता पड़ती है पर डे, और जो पुरुष होते हैं यानी कि मनुष्य होते हैं उनको प्रतिदिन 55 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। इस बात को ध्यान रखेंगे, प्रश्न फंसेगा पक्का, उम्मीद यही है, ठीक है, क्योंकि बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि भैया प्रोटीन के विषय में सत्य कथन कौन सा है, तो प्रोटीन के बारे में क्या सत्य है एकदम, ठीक है। प्रोटीन स्वयं में एक कार्बनिक यौगिक है भैया, ये भी सही बात है। शरीर के निर्माण में प्रोटीन का सबसे ज़्यादा योगदान है, क्योंकि आप सभी को मालूम कि जल के बाद दूसरा नंबर इसी का है, आप लोग को मैंने बताया भी अभी, ठीक है। अगला है कि प्रोटीन का सरलता इकाई अमीनो अम्ल है, ये भी भैया सत्य कथन है। इसलिए भैया तीनों कथन सही हैं, इसलिए सही उत्तर हम सिलेक्ट करेंगे डी नंबर, उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भैया प्रोटीन का सबसे उच्च शाकाहारी स्रोत कौन है, यानी कि शाकाहारी में बात करें तो सबसे ज़्यादा आपको किस में प्रोटीन मिलता है, शाकाहारी चीज़ों में, ठीक है। तो इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, सोयाबीन। इन ऑप्शनों में से सही उत्तर होगा सोयाबीन। याद रखेंगे, हम आपको सारे पॉपुलर क्वेश्चन बता रहे हैं, आप लोग खुद ही समझ रहे होंगे कितने महत्वपूर्ण हम लोगों को, आप लोगों को क्वेश्चन हम बता रहे हैं, शायद ही आपको कोई बताए, ओके। अगला प्रश्न है प्रोटीन प्राप्त का मुख्य स्रोत क्या है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो प्रोटीन प्राप्त का मुख्य जो स्रोत है इन ऑप्शनों में से भैया आप जंतु जगत से प्राप्त कर सकते हैं और वनस्पति जगत से भी प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा और बा दोनों, ठीक है। अगला कि शरीर को तुरंत ऊर्जा कहाँ प्राप्त होती है, शरीर को तुरंत ऊर्जा कहाँ प्राप्त होती है, तो ध्यान रखेंगे ग्लूकोज में, ठीक है, सही उत्तर हो जाएगा अगर आपको तुरंत ऊर्जा चाहिए तो कहाँ से प्राप्त होगी? ग्लूकोज से, जो आप लोग को डॉक्टर चढ़ाते नहीं है वही ग्लूकोज, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शरीर के लिए कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख कार्य क्या है? शरीर में कार्बोहाइड्रेट किस लिए होता है? तो ध्यान रखेंगे आपके शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है, क्योंकि आप जो खाद्य पदार्थ खाते हैं, खाना, रोटी, चावल, दाल, ठीक है, ठीक है, इसमें सब, इसमें सब में मिला के जाएगा तो कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। हालांकि प्रोटीन तो उसमें पाई जाती है, आप सभी को मालूम है कि मान लीजिए दाल में, लेकिन कार्बोहाइड्रेट जो है ना, ये आपके जो चावल खाते हैं, जो आप लोग रोटी खाते हैं, ठीक है, इसमें भरपूर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न है कि भैया वनस्पतियों में कार्बोहाइड्रेट का निर्माण किस क्रिया द्वारा होता है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण एवं क्लोरोफिल द्वारा। याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जल विश्लेषण की क्रिया से विभक्त नहीं होने वाले कार्बोहाइड्रेट क्या कहलाते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उसको कहेंगे हम लोग मोनो, ठीक है, सेको सॉरी मोनोसैकेराइड्स, ठीक है, सैकेराइड्स बोलेंगे। अगला क्वेश्चन कि कार्बोहाइड्रेट नामक यौगिक का गठन किसके संयोग से होता है? ध्यान से सुनेंगे, जो कार्बोहाइड्रेट आप लोग सुनते हैं ना नाम, ये किससे इसका संयोग बना है, ठीक है, किस यौगिक के नाम से। तो चलिए इसका उत्तर आज जान लीजिए आप। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भाई कार्बन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन के संयोग से कार्बोहाइड्रेट नामक यौगिक का गठन हुआ है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, प्रोटीन शब्द को प्रयोग में लाने का प्रस्ताव सर्वप्रथम 1938 में किसने रखा था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, आप लोग कमेंट में बताइए, ठीक है, आपको मालूम होता है, मुल्डर। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, इसी प्रश्न से कई सारे प्रश्नों के उत्तर क्लियर हो रहे हैं। जैसे क्वेश्चन आ जाए भैया प्रोटीन शब्द की उत्पत्ति, यानी कि प्रोटीन शब्द की शुरुआत किस सन से हुई है, ठीक है, प्रोटीन शब्द की जो शुरुआत है किस सन से हुई है, तो वहाँ पर आप कई सारे ऑप्शन दिए जाएंगे, जहाँ पर 1938 होगा वो सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और ये से क्वेश्चन आएगा कि प्रोटीन शब्द की उत्पत्ति या फिर इसकी शुरुआत किस वैज्ञानिक ने या फिर किस विद्वान ने सर्वप्रथम की है, ठीक है, तो वहाँ पर आप मुल्डर सेलेक्ट करेंगे। तो इस प्रकार के प्रश्न फंसेंगे जो कि आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला है कि प्रोटीन प्राप्त का उत्तम साधन कौन सा है? तो प्रोटीन प्राप्त का उत्तम साधन जो है वो भैया मछली से भी है, मांस भी से भी है, अंडा से भी, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। अगर बोला जाए कि अगर देखिए, अगर बोला जाए कि उच्चतम इनमें से, ठीक, कौन सही होगा, तो आप वहाँ पर अंडा करेंगे, ठीक है, बाकी लगभग लगभग सभी हैं इसमें। अगला प्रश्न है कि वनस्पति जगत में प्रोटीन प्राप्ति का सबसे, ठीक है, सर्वोत्तम साधन कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो इसको शायद मैंने भी ऊपर आपको बताया भी, ठीक है, इसका सही उत्तर कौन सा हो जाएगा, सी नंबर, ठीक है, सोयाबीन अभी ऊपर बताया था। देखिए दोबारा क्वेश्चन है, कोई बात नहीं, इसको इग्नोर ही कर दे रहे हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया कार्बोहाइड्रेट प्राप्त के शर्करा युक्त पदार्थ कौन सा है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करना है आप लोगों को, तो कौन सा ऐसा पदार्थ है शर्करा युक्त, ठीक है, तो सही उत्तर इसका आप लोग कमेंट में बताइए अगर मालूम है तो। सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, कौन सा, डी नंबर, क्योंकि भैया आप सॉरी सॉरी हाँ डी डी नंबर होगा, डी नंबर डी, ठीक है, गुड़ से भी और बूरा से भी, यानी कि शक्कर से भी, यानी कि जो आप लोग, जिससे आप लोगों को एक तरीके की मीठा चीज़, मीठा चीज़ की बात हो रही है, ठीक है, यानी शर्करा युक्त पदार्थ, तो इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से सभी, क्योंकि इन सभी से प्राप्त होता है। ओके, अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया कार्बोहाइड्रेट के स्टार्च युक्त पदार्थ है कौन सा, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा भैया ये सभी हैं, जो भी है गेहूं, बाजरा, डी नंबर हो जाएगा सही उत्तर। थोड़ा हम वीडियो को फास्ट करेंगे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, क्योंकि अभी क्वेश्चन बहुत सारे हैं, इसलिए हम थोड़ा फास्ट करेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वो कार्बोहाइड्रेट जिसमें शर्करा की एक ही इकाई होती है उसको क्या कहते हैं, ठीक है, तो उसको कहेंगे हम लोग मोनोसैकेराइड्स, ठीक है। फल शर्करा किसे कहते हैं, तो फल शर्करा के नाम से जो जाना जाता है उसका नाम है फ्रक्टोज, ठीक है, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया शर्करा की सबसे सरल इकाई कौन सी है, तो शर्करा की सबसे सरल इकाई जो इन ऑप्शनों में से है वो है ग्लूकोज। अगला कि अनाजों में कितने प्रतिशत स्टार्च पाया जाता है, ठीक है, ये भी एक पदार्थ होता है, एक यौगिक होता है, ठीक है, तो ये कह रहा है कि भैया अनाजों में कितने प्रतिशत पाया जाता है स्टार्च, सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, सत्तर प्रतिशत, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि दालों में कितने प्रतिशत स्टार्च पाया जाता है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अस्सी प्रतिशत, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि कार्बोहाइड्रेट की अधिकता का परिणाम क्या, मान लीजिए कार्बोहाइड्रेट अधिक मात्रा में होगा तो उसका आपको रिजल्ट क्या मिलेगा, तो उससे आपको काफ़ी सारी समस्याएं आएंगी, मोटापा भी बढ़ सकता है, पाचन खराब हो सकता है, ठीक है, बहुत सारी समस्याएं हो सकती है, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा, ठीक है, अगर अधिक हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट तो आपके शरीर में। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया पॉलीसैकेराइड शर्करा है, तो पॉलीसैकेराइड जो शर्करा है वो है, ठीक है, ये सभी हैं, स्टार्च भी है और डेक्सट्रिन भी है, ठीक है, गुला, ठीक है, ग्लाइकोजन भी है, ठीक है, और इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कार्बोहाइड्रेट का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो वो है फल, अनाज, सब्जियां एवं दूध, ठीक है, सी नंबर सही उत्तर। अगला कह रहा है कि इनमें से कौन सा ओमेगा थ्री वसीय अम्ल का उत्तम स्रोत है, ठीक है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वो है मछली। अगला प्रश्न कह रहा है कि अमीनो अम्ल में नहीं पाया जाता, क्या नहीं पाया जाता इन ऑप्शनों में से, तो अमीनो अम्ल में जो नहीं पाया जाता वो है भैया, ठीक है, ए एन एच थ्री समूह। अगला कि पोषक तत्व को मुख्य रूप से कितने समूहों में विभाजित किया गया है, फिर कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, तीन विभा तीन भागों में इसको विभाजित किया गया, तीन पार्ट में इसको बांटा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है भैया पोषक तत्व मुख्य रूप से क्या होते हैं, तो जो पोषक तत्व होते हैं वो मुख्य रूप से शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं, शरीर को वृद्धि एवं विकास में सहायक होते हैं और शरीर की विभिन्न क्रियाओं को नियंत्रित करने के लिए भी कार्य करते हैं पोषक तत्व, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर। ओके, अगला क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट प्राप्त का प्रमुख साधन कौन सा नहीं है इन ऑप्शनों में से, ठीक है, नहीं की बात हो रही तो सही उत्तर हो जाएगा दूध, ठीक है। अगला है कि कार्बोहाइड्रेट प्राप्त के साधन है इन ऑप्शनों में से, सही उत्तर हो जाएगा डी, क्योंकि अरबी और आलू और जिमीकंद सभी से मिलता है, ठीक है, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा। कार्बोहाइड्रेट के प्रमुख कार्य क्या है, तो भैया कार्बोहाइड्रेट का जो प्रमुख कार्य है वह शरीर में ऊर्जा एवं शक्ति उत्पन्न करना, डी नंबर सही उत्तर हो जाएगा। कार्बोहाइड्रेट के प्रकार बताइए, तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे, कार्बोहाइड्रेट के प्रकार हैं दो, ठीक है। अगला है कार्बोहाइड्रेट के संगठन का अंग कौन सा नहीं है, ठीक है, तो वो है नाइट्रोजन।
डी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि पेड़ पौधों के हरे पत्तों में एक विशेष पदार्थ पाया जाता है, उसे क्या कहते हैं, ठीक है। तो जो पेड़ पौधे उसमें एक विशेष पदार्थ पाया जाता है जिसको हम लोग जानते हैं क्लोरोफिल के नाम से, आपकी जानकारी के बता दें, उसी से जो पत्ते होते हैं वो हरे होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया कि हाल ही में खोजा गया विटामिन इनमें से कैंसर रोधी गुण पाए जाते हैं। हाँ, मतलब कि अभी जल्दी में कौन सा विटामिन खोजा गया जिसमें कैंसर रोधी गुण पाए जाते हैं, ठीक है। तो उसका नाम है विटामिन बी, ठीक है, सिक्स, ठीक है, सेवनटीन, ठीक है, यानी कि सत्रह। अगला प्रश्न है कि आयरन प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है? तो आयरन जो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है किसमें? संतरा में, नींबू में, आंवला में। चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी इसका उत्तर बताइए। दांतों के निर्माण के लिए सबसे, सबसे अधिक और सबसे सहायक क्या है? तो कैल्शियम है। रक्त के जमने में कौन सा खनिज तत्व सहायक करता है? ठीक है, तो वो आप लोग कमेंट में बताएंगे, बताइए कैल्शियम। ओके, अगला है कि शरीर को ऊर्जा देने वाला भोज्य पदार्थ है कौन सा? तो सही उत्तर हो जाएगा ए, वो है कार्बोहाइड्रेट, आप सभी जानते भी हैं, ठीक है। अगला है कि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से कित-, कितनी कैलोरी प्राप्त होती है? ठीक है, तो एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से जो आपको प्राप्त होता है, ठीक है, वो प्राप्त होता है आपको चार किलो कैलोरी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ग्लूकोज है, ग्लूकोज क्या है भैया जो आपको चढ़ता है? तो ग्लूकोज एक प्रकार का मोनो, ठीक है, सैकराइड्स है, ठीक है, मोनो सैकराइड्स है, ए नंबर सही उत्तर होगा, ठीक है। हमारे शरीर में नाइसिन में परिवर्तित हो जाता है क्या? तो हमारे जो, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, ट्रिप्टोफैन हमारे शरीर में, ठीक है, नाइसिन में परिवर्तित हो जाता है, ए नंबर सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। रोग निरोध के लिए मुंह से विटामिन ए की मात्रा दी जाती है, कितनी दी जाती है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ग्लेटिन किस वनस्पति स्रोत से प्राप्त होता है? तो ग्लेटिन जिस वनस्पति से प्राप्त होता है उसका नाम है गेहूं से प्राप्त होता है, याद रखेंगे ग्लेटिन, ठीक है, जो है ये गेहूं से प्राप्त होता है, ठीक है। सुक्रोज बना होता है किससे? तो सुक्रोज जो बना होता है वो बना होता है ग्लूकोज प्लस, ठीक है, फ्रक-, फ्रक्टोज से। सही उत्तर इसका हो जाएगा ए नंबर। अगला प्रश्न है कि नाइसिन की प्राप्ति का मुख्य साधन कौन सा है इन ऑप्शनों में से? ठीक है, तो सही उत्तर हो जाएगा सूखा पनीर, इन ऑप्शनों की बात हो रही है, ठीक है। अगला है कि विटामिन के के प्राप्त का मुख्य स्रोत क्या है? विटामिन अगर आपको के प्राप्त करना है तो सबसे ज़्यादा आपको क्या करना चाहिए? मटर भी लेनी चाहिए, पालक भी, पत्ता गोभी, इनमें कुछ मात्रा में आपको विटामिन के की मात्रा देखने को मिलती है, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर। विटामिन बी की कमी से, ठीक है, विटामिन बी की कमी से होने वाला मनुष्य में कौन सा रोग है? तो विटामिन की कमी है तो आपको विटामिन कौन सी बी की कमी है तो आपको रोग हो सकता है बेरी बेरी रोग, ठीक है। शरीर की उचित वृद्धि हेतु अत्यंत महत्वपूर्ण विटामिन कौन सा है? सबसे ज़्यादा विटामिन जो महत्वपूर्ण है आपके शरीर के लिए विटामिन ए की बात हो रही है, सही उत्तर हो जाएगा विटामिन ए, ठीक है।
ओके, अगला क्वेश्चन कह रहा है भैया विटामिन की खोज कब हुई थी? अभी मैंने आपको अभी अभी क्वेश्चन बताया था ना, सही उत्तर क्या हो जाएगा बताइए कमेंट सेक्शन में। 1934। खनिज तत्व तो नहीं है कौन सा? तो खनिज तत्व जो है वो कैलोरी नहीं, बाकी सभी खनिज तत्व हैं। अगला क्वेश्चन है कि विटामिन हमारे शरीर को कैसा बनाते हैं? तो हमारे शरीर को स्वस्थ बनाते हैं, एक अच्छा बनाते हैं, ठीक है। अगला है कि रक्ताल्पता रोग किस खनिज लवण की कमी से होता है? एक रोग है जिसका नाम है लक्ता, ठीक है, रक्ताल्पता, ठीक है, ये आपके लौह यानी कि आयरन की कमी से होता है, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न है विटामिन ई की कमी से क्या होता है? तो विटामिन ई की कमी है तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, विटामिन ई की कमी है तो आपको मांसपेशियों आपकी कमज़ोर होती आपको देखेंगे, ठीक है, मांसपेशियां कमज़ोर, आपको पेन होगा, दर्द होगा। अगला प्रश्न है कि हीमोग्लोबिन में हीम का क्या अर्थ है? ठीक है, तो हीमोग्लोबिन में हीम का जो अर्थ है वो है लौह तत्व, ठीक है। अगला है कि पर्नीशियस एनीमिया किसकी कमी से होता है? तो सही उत्तर हो जाएगा विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होता है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा वसा के उपयोग के लिए बहुत ज़रूरी क्या है? तो वसा के उपयोग के लिए या फिर आप लोग कह सकते हैं कि ठीक है, ज़रूरत के लिए जो उपयोगी है, ठीक है, वो है आपका जल, ठीक है। अगला है कि एक जटिल कार्बोज है, तो एक जटिल कार्बोज है आपका, ठीक है, सेल्यूलोज, ये नंबर सही उत्तर होगा, इसका सी होगा। कार्बोहाइड्रेट के कुल कितने प्रकार हैं आप सभी को मैंने भी आपको बताया था, नीचे भी बताया था, यहाँ पर भी आप लोग बताइए कितने होते हैं, कमेंट में बताइए, ठीक है। अभी मैंने बताया था वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है, कौन सा? ठीक है, तो वसा में विटामिन जो घुलनशील नहीं, जो घुलता नहीं, वो है विटामिन बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है एक नवजात द्वारा आसानी से पचने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट कौन सा है? ठीक है, तो उसका नाम है लैक्टोज। अगला प्रश्न है कि वसा की मात्रा अधिक होती है किसमें? तो वसा की जो मात्रा अधिक होती है वो होती है मक्खन में, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ग्राम वसा से कैलोरी ऊर्जा कितनी मिलती है? तो सही उत्तर हो जाएगा नौ मिलती है, ठीक है, डी नंबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक वयस्क को वसा की आवश्यकता कितनी होती है? ठीक है, तो नॉर्मल आवश्यकता होती है बीस ग्राम की। मूंगफली में लगभग कितने प्रतिशत वसा होती है आप सभी को मालूम भी होगा। तो मूंगफली में लगभग लगभग जो वसा मिलती है वो आपको मिलती है पचास प्रतिशत, ठीक है। अलग अलग लोगों के अनुसार अलग अलग इसके प्रतिशत भी हो सकता है, ठीक है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें हम कि इतने सारे क्वेश्चन रहते हैं, वीडियो लंबी होती है, इसलिए एक दो क्वेश्चन का रॉन्ग हम आप लोगों को मान लीजिए जल्दबाजी में या फिर गलती से एक दो क्वेश्चन का उत्तर गलत भी हो सकता है, ठीक है। ये मत सोचिएगा कि आप लोग कि सर तो गलत बता दिए, तो वो बाय मिस्टेक हो जाता है, ठीक है। हम जानबूझ के आप लोग को हंड्रेड परसेंट देने का प्रयास करते हैं, लेकिन एक दो क्वेश्चन गलती से हो ही जाता है, ठीक है। तो उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। वैसे भी आप लोग को मालूम है कि एग्जाम्पल आपको दे दें, अगर आपकी परीक्षा पचहत्तर नंबर के पेपर होता है तो क्या आप पचहत्तर नंबर करके आते हैं? नहीं आते ना। पचहत्तर नंबर आपके आएंगे, पचहत्तर नंबर का पेपर हुआ तो आपका रिजल्ट आएगा तो पचहत्तर नंबर आपके आएंगे, हंड्रेड परसेंट आएंगे? नहीं आएंगे ना। और फिर ज़रा पढ़ाने में मिस्टेक हो जाती है थोड़ी बहुत, तो उसको इग्नोर कर दिया करिए, ठीक है आप लोग। ओके, अगला प्रश्न है भैया, ध्यान से सुनेंगे कौन है, कार्बनिक यौगिक है। तो कार्बनिक जो यौगिक है इन ऑप्शनों में से ध्यान से सुनेंगे इसका सही उत्तर कार्बनिक जो यौगिक है, चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आप सभी को मालूम है, वो है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, यानी कि सही उत्तर इसका हो जाएगा सी नंबर। ऊर्जा प्राप्त करने का प्रमुख साधन कौन सा है इन ऑप्शनों में से, तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वसा, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि वसा में घुलनशील है, तो वसा में जो घुलनशील है वो भैया ईथर है, ठीक है, सही उत्तर ए हो जाएगा। हमारा शरीर निम्न में से कौन सा विटामिन बनाता है, तो हमारे शरीर में जो जिस विटामिन बनता है उसका नाम है विटामिन डी और के, ठीक है। अगला कि सोडियम प्राप्त का अच्छा स्रोत क्या है, तो सोडियम प्राप्त करने का अच्छा स्रोत जो है वो नमक, ठीक है। आप लोगों को मालूम है कि सोडियम नमक से है, फिर आप लोग कहते नहीं कि सोडियम किससे मिलता है, तो अच्छा जो साधन है वो नमक से। कैल्शियम का प्रमुख स्रोत का कौन सा है इन ऑप्शनों में से, तो जो कैल्शियम का मुख्य स्रोत है वो दूध है, दूध में सबसे ज़्यादा कैल्शियम पाया जाता है, याद रखेंगे, ठीक है। इसी तरह और भी बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं जिसको आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। इस पूरी के पूरी पीडीएफ को, इसमें सौ से भी ज़्यादा क्वेश्चन इंक्लूड है, जो कि हम आपको इसको Telegram whatsapp पे प्रोवाइड करा देंगे, तो वहाँ से इसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है, और तैयारी करते रहिएगा। और मैंने बताया था कि आपको हम ट्रिक और टिप्स बताएंगे परीक्षा में पास होने की, ठीक है, तो ध्यान से सुन लीजिए टिप्स और ट्रिक्स। जैसे एग्जाम्पल के लिए पहले तो टिप्स और टिप्स ये है कि जैसे भी आपको पेपर मिलेगा
जैसे आपको पूरा क्वेश्चन पेपर पढ़ाना है, ठीक है। जिस भी प्रश्न का उत्तर मालूम है तुरंत उसको टिक कर लीजिए, ठीक है। जिसका आपको उत्तर मालूम है कंफर्म कि भैया इसको मेरा मुझे मालूम है, उसको तुरंत टिक कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद दूसरा काम आपको करना ये है, जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम है, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए जल का कार्य बताइए, तो इस तरह आपको ऑप्शन दिए गए हैं मान लीजिए पेपर में, और आपको इसका उत्तर नहीं मालूम है, तो सिंपल सा आप लोग उत्तर सिलेक्ट करेंगे डी, उपयुक्त में से सभी। जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा और उस प्रश्न के लास्ट ऑप्शन में डी नंबर में या फिर ए आ बा फा दा में उपयुक्त में से सभी होगा या फिर इनमें से सभी होगा या फिर इनमें से कोई नहीं होगा, वही वाला ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है जिन भी क्वेश्चनों में ये ऑप्शन दिया गया है और उस प्रश्न का उत्तर आपको नहीं मालूम है। ये बहुत ही हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक है, पिछले सालों से मैं बहुत सारे छात्रों को बता रहा हूँ। जो छात्र कम तैयारी करके जाते हैं या फिर कुछ भी तैयारी नहीं करके जाते हैं तो उनके लिए बहुत ही हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक है, ठीक है। तो ये ट्रिक आप अपनाइएगा और सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आइएगा, कोई भी प्रश्न छोड़ कर मत आइएगा क्योंकि कोई माइनस मार्किंग नहीं है, ठीक है। तो बस यही और टिप्स और टिप्स बेसिक्स ये अपनाइए, परीक्षा में पास होइए। कोई समस्या है तो ज़रूर बताइए और पेपर जरूर सेंड कर दीजिएगा, पेपर हो जाएगा तो, ठीक है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Telegram और whatsapp का भी, ठीक है। जय हिंद।